दोस्तों कर आप भी भारत और श्री लंका के बीच पहला T20 मैच देखने के लिए उतसाहित हैं चाहते हैं कि टीम इंडिया पहले T20 मैच को जीत कर सीरीज में बढ़त बनाये तो हमारे इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों श्री लंका को रौंदने के लिए आखिरकार भारती कप्तान सूरे कुमार यादव ने तीन मैच की T20 सीरीज के लिए चुनली है अपनी टीम पले केले इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम पर सबसे रुमान चक काटे का मुकाबला हो चुका है शुरू तो आखिरका टॉस जीत कर पहले बल्लेबाजी करते हुए भारत की तरफ से किसने बना दिये कितने रन क्या है प्लेइंग 11 टीम रिंकू और सूर्या ने कैसे इस मैच में रच दिया है तिहां सब कुछ हम आपको वीडियो में दिखाने जा रहे हैं लेगन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है कि भारत और श्री लंका मेंसे पहला टी-20 मैच कौन सी टीम जीतेगी अपनी कीमती रहे नीचे कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा तो चलिए अब आपका ज्यादा समयना लेते हुए शुरू करते हैं वीडियो दोस्तों जैसा कि आप सभी तो जानते हैं क कि भारत और श्री लंका दो चिर्ट प्रतिद्वन्दी टीम हैं और दोस्तों अभी भारतिय टीम ने हाल फिलाल में टी-20 वर्ल्ड कप अपने नाम किया था और उसके बाद पांच मैच की टी-20 सीरीज जो जिंबावे के खिलाफ खेली गई उसमें शुभुमन गिल की कप् अपनी टीम को अपने मैदान पर मुश्किल में से निकालना बखो भी जानते हैं और जब से कप्तानी श्री लंका टीम की वनिंदु हसरंगा ने समाली है तब से श्री लंका की टीम ने हारना सीखा ही नहीं है और दोस्तों अब आखिरकार समय आ चुका है जब भारतिय टीम श्री लंका की टीम का ये घमंड थोड़े और सूरे कुमार यादफ की कप्तानी में तीन मैच की टी-20 सीरीज हम तीन शूनने से जीते हैं वहीं दोस्तों अगर आपको मुकाबले से पहले पूरा स्केडियूल बताते हुए चले भारत और श्री लंका की बीच मुकाबलों क वहीं इस मैच का लाइफ टेलिकास्ट आप टी-वी पर सोनी स्पोर्ट्स नेटवर्क पर देख सकते हैं तो वहीं ऑनलाइन स्ट्रीमिंग में सोनी लिफ एप इसका लाइफ टेलिकास्ट करेगा जिसके लिए सब्सक्रिप्शन लेना अनिवारे रहेगा भारत और श्रीलंका के बीच इतिहास के हेड-टो-हेड मुकाबलों की बात की जाए तो दौनों टीम के बीच 29 मैच खेले गए हैं जहां पर भारती ए टीम ने 19 और श्रीलंका ने 9 मैच में जीत हासिल किये तो वहीं एक मैच में रिजल्ट नहीं निकला है ऐसे में भारत औ तो वहीं पहले गेंदबाजी करने वाली टीम ने जीते हैं तो वहीं पहले गेंदबाजी करने वाली टीम ने नौ मुकाबले को अपने नाम किया है इस मैदान पर पहली पारी का आस्ट स्कोर 161 रन का है तो वहीं इस मैदान पर आस्ट्रेलिया की टीम ने सबसे बड़ा स्को 263 रन साथ विकेट के नुकसान पर बनाए तो वहीं सबसे कम स्कोर न्यूजिलैंड ने 70 रन ओल आउट होकर बनाए है दोस्तों भारत और श्री लंका के बीच पूरी सीरीज बल्ले केले किरकेट स्टेडियम पर खेली जाने वाली है जो काफी ज्यादा बहतर मैदान है यहाँ पर बल्ले बाजों के बल्ले पर गेंद बड़े ही बहतरीन तरीके से आती है तो वहीं स्पिनट और तेज गेंद बाजों को भी समय समय पर मदद मिलती रहती है ऐसे में गेंदबाज और बल्लेबासों के बीच ये मुकाबला काफी रुमान चग रहने वाला है तो वही मौसम की बात की जाए तो मुकाबले वाले दिन मैदान पर बादल चाये रहेंगे जहां पर बारिश की संभावना मातर दस प्रतिशत तक है ऐसे में परिस्थितियों और सभी चीजों को मद्य नजर रखते हुए भारती कप्तान सबसे पहले बल्लेबाजी करने का ही फैसला चुनेंगे और पहले बल्लेबाजी करते हुए अगर टीम इंडिया इस मैदान पर 200 रन बना देती है तो यहाँ भारत को मुसीबतों का सामना करना पड़ सकता है लेकिन आएए अब आपको पूरी प्लेंग 11 टीम बताते हुए चलते हैं पहले श्री लंका की टीम बताएं तो यहाँ पर दोस्तों श्री लंका के लिए कप्तानी तो वानिंदू हसरंगा करते नजर आ रहे हैं पाँचवे नमबर पर संजू सैमसन खेलते नजर आएंगे चटे नमबर पर रिंकू सिंग खेलेंगे फिर हार्दिक पांडे और बतार आल राउंडर टीम का हिस्सा बने रहेंगे वहीं श्रीवम दूबे को भी मौका दिया जाएगा को लाइक और चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें धन्यवाद